आम तो शाग भाजी ना छोट ना ना तो कोई वेला वाड़ा होई शे वेला वाड़ा शाग भाजी माईक दूदीनो वेलो माप माप फेलातो होई शे पन दियोदर तालुका ना मकडाला गामे एक दूदीनो वेलो विशार काई बने उशे अने आखा घर उपर पत्रायो शे गर्णी बाजु माँ एक दूधीनू बीलावी रोपनी करी हती। जे दूधीनो वेलो हाल एकलो विश्यार काई बने शे कि आखा गरू पर रज पत्राई गयो शे। जने लोको जोई ने आस्चरी अंदुपवी रहा शे। आ दूधीना बीने चार मास पहलावावनी करी जे माँ कोईपन प्रकानी दवाके रासानी खातर आपवामा आवी न थी। मात्राई वेलाने दरोज पाणी जापवामा आवी शे। आ दूधीनो वेलो अर्गिनी खवाना करणे आ दूधीनी सब्जी पन स्वाधिस्त बने शे। दूधीना एक वेलाव उपरती चार मास म अंदाजी 400-500 किलो न उत्पादन मल्यू शे। जे दूधी जम्रे ग्राम जनो त्यमा जे सगा समधियोंने मफतमा सब्जी बनावामा आपिशे। अमारा 425-500 पबलीक नूँ गाम छे। आखा गाम ने ने स्वंकोल कोई रूपियों लिदा सिवाई। अमें एक ओर्गेनिक छे। यहमा कोई हाइब्रेड बियारन के हाइब्रेड खातर पन वापरियों न थी। ओर्गेनिक ना कारणे अमें आखा गाम ने अन्ने कोई मार सगा सबन्दियों ने पड़ आपिल से यहमने पड़ गिदल से कि अपड़े जुदी तो बजार माथी लाइन खईये ची पड़ आनू आखो स्वाध आखो अलग प्रकार नुआवाँ छे। आनू अमें आवता समय नी अंदर बियारन राखी शूं और आनू पेकिंग करी अने मार्केट में हुखो ते पन व्यपारी शूं ने खेडू ते शूं और आवनार समय नी अंदर बजार नी अंदर बढ़ मुकी शूं एटले सारा कोई खेती आव आणे बागाय एती खेती करता आच्वा तो ओखे साकपाजी नी खेती करता खेडू तो ने पन आना अनू होए तो कोई 20 किलो 4-5 किलो सुधी नी होए छे पन एने अंदर कोई पड़ोकार नों अमें दवा छांटी न थी कोई राशानिक दवा आपी न थी एक दम तंदूरस्त जेके ओर्गेनिक विस्तू छे जे खावा ने अंदर पन आपने भूतकार ने अंदर ओर्गेनि आपने एगरोन बिजनेस पन चे मार्केट पन चे तो आवनारा समय मा आजे दूदी जे आने आप किटला विश्व फलक पर लाई जवा निकोसिस करें पनारा समय मा आनू अमे प्यकिंग करवाना ची आनू पन नाम पन आप बाना ची अन्ने तमाम साकपाजी फलफलादी करता खेडूतों ने वधारे उत्पादन मले अन्ने ओर्गेनिक जे दवाथी पकवे पर चे ए नाई पन ओर्गेनिक एना कारने आपड़ा देश ना जलिक दर्जी साथे लाइट 24 न्यूस दियोधर